आज के वीडियो में रेबीज रोग के अंतरगत रेबीज रोग क्या है ये किस कारण से हो जाता है इसके लक्षण कौन कौन से है इसके उपचार कौन कौन से है बिस रेबीज दिवस कब मनाया जाता है और रेबीज के टीके की खोज किस ने की थी इसकी रोग थाम कैसे करें कब लगाया जाए कि आपको रेबीज रोग ना हो कितने घंटों के बाल लगाया जाए सम्पूर जानकारी आपको चित्र सही समझाएंगे तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वेडियो लास्ति देखिए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सकाइब ना किया हो तो सब्सका अलर्क रोग या जलानतक रोग अथवा हाइड्रोफोबिया रोग के नाम से भी जाना जाता है रेबीज को अलर्क रोग भी कहते हैं जलानतक रोग भी कहा जाता है अथवा हाइड्रोफोबिया के नाम से भी जाना जाता है यहाँ वीसाड़ जनित बीमारी होती है यानी व पीसाडवू से होने वाला रोग है या वायरस से होने वाली डिसीज होती है अर्थात रेबीज वायरल डिसीज है जो रैब्डो वायरस अथवा इस्ट्रेट वायरस से होता है और यह केंद्री तंत्री का तंत्र पर प्रभाव डालता है मतलब यह केंद्री तंत्री का तंत्र के काटने से होता है मतलब यह रोक पागल कुते पागल बिल्ली यानि की संक्रमित बिल्ली संक्रमित बंधर आदे के काटने से होता है मतलब कोई संक्रमित कुता है जिसमें यह रेवीज का वाइरस था और उसने किसी इंसान को काटा या किसी अन्य जानवर को काटा तो उसमें भी ये वाइरस पहुँचाता उसको भी रोगी कर देता है संक्रमित कर देता है मतलब यह हुआ कि किसी संक्रमित कुत्ते की जो लार होती है लार में रेवीज का वाइरस होता है यदि यह लार किसी मनुस या अने जानवर के सलेशमक जिली या म्यूकस मिम्ब्रेन के संपर्क म आता है तो स्वस्त मनुस से भी संक्रिवित हो जाता है या स्वस्त जो जानवर है वो भी संक्रिवित हो जाता है आपको बता दें कि मनुस में रेवीज के अधिकतर मामले कुटों के काटने से होते हैं और रेवीज के निन्यानवे प्रसस से अधिक मामले कुटों के काटने से यह होते हैं जलिए अब रेवीज के प्रमुख लक्षण या सिम्टम्स को जान लेते हैं तो वायरस सरप्रथम मस्तिस्क तथा मेरु रजु की कोशिकों को उत्तेजित करता है और उसके बाद उन्हें नश्ट कर देता है इसमें सिर्दर्द तेज बुखार छातिवा गले की पेशियों में सूजन एठन इस रोग के प्रमुख लक्षण है प्रमुख लक्षण में क्या होगा सरीर में दर्द होगा सिर्दर्द होगा तेज बुखार होगा चातिवा गले की पेशियों में सूजन आ जायेगी एठन होने लगती है और इसके साथ ही रोगी को बेचैनी होती है दोड़े पढ़ने लगते हैं भोजन निगलने में कठनाई होने लगती है पानी से भी डर लगने लगता है और पानी से डर लगता है इसलिए इस रोको हाइड्रोफोबिया रो कहा जाता है क्योंकि पानी से विक्ति को डर लगने लगता है अताहा प्यासा होने पर भी बेक्ती पानी नहीं पीता है क्योंकि पानी से डल लगता है और घोर पीरा के बाद रोगी की मृत्यु हो जाती है काफी अधिक पीड़ा होती है और रोगी की मृत्यु हो जाती है चलिए इसके उपचार अथवा ट्रीटमेंट को समझा देते हैं देखे रेबीज के उपचार की विधी लुई पास्चर ने विखसित की थी मतलब सन 1880 इस बी में प्रसिद फ्रेंच वैग्यानिक लुई पास्चर ने रेबीज के टीके का सफल परिक्षण किया था किसने पानवता को एक बड़े संकट से बचा लिया था आपको बता दें कि पागल कुत्ते के काटने पर अमुक विक्ति को रेबीज वैक्सीन के 14 इंजेक्षण लगाया जाते हैं अब रेबीज का एक ऐसा वैक्सीन तयार किया गया है जिसका केवल एक इंजेक्षण ही काफी होत आपको बताते चलें कि रेबीज का इंजेक्षण अथव टीका प्राथमिक स्वास्थ केंद्रों सामुदाइक स्वास्थ केंद्रों अथव जिलह अस्पतालों में नहीसल्क लगाया जाता है रेबीज के 97 मामले संक्रमित कुत्ते के काटने सेह कहोते हैं मैंने अभी आपक देखती रेवीज की चपेट में आ सकता है जंगली जानवर के काटने पर यदि घाव अधिक गहरा नहीं हो तो उसे साबुन से कम से कम 15 मिनट तक धोना चाहिए इसके बाद बीटा डिन से अच्छी तरह से साफ करें घाव को ढखें नहीं अगर घाव अधिक गहरा है तो तुरंत ही चिकेशक के सलाह से उसकी साफ सफाई करें और चिकेशक को दिखाएं पालतु जानवर जैसे कुत्ते बिल्ली आधिका प्रतिरक्षी करण कराना चाहिए